मध्या प्रदेश की दिंडोरी से सरक हाथसे की खबर निकल कर सामने आ रही है यहाँ एक यात्री बस आनियंत्रित होकर पलट गई इस हाथसे में 20 से जादा यात्री खायल हो गए जिनें इलाज के लिए अस्पताल भीचा गया है अस्पताल में तीन यात्रियों की हालत गंभीर बताई जा रही है अब तक जो जानतारी सामने आई है उसके अनुसार कुई गाउ से दिंडोरी आ रही यात्रियों से भरी बस कोटवाली थाना छेत्र के मूसर खाट पर आनियंत्रित होकर पलट गई इस हाथसे में 20 से जादा लोग खायल हो गया घायलों में तीन की हालत गंभीर बताई जा रही है वहीं हाथसे की सूचना मिलते ही पुलिस्टी मौके पर पहुंचे और स्थानी ये लोगों की मदद से घायलों को इलाज के लिए अस्पताल फेजा